हाय libra, और आपकी मंथली प्रेडिक्शंस में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे अगस्त का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। पीहू भी आपकी रीडिंग में आना चाहती थी, नमस्ते करो।
नमस्ते।
हाँ चलो अब बैठ जाओ, अब शरारती नहीं करनी है, ठीक है। आ, जो अगस्त का महीना है libra आपके लिए, मुझे ओवरऑल एनर्जी के कार्ड्स बहुत अच्छे लग रहे हैं आपके लिए, क्योंकि अपने अपना ग्राउंड स्टैंड करना या अपनी पावर में स्टैंड होने की एनर्जी है। कहीं ना कहीं जो भी जो भी प्रॉब्लम्स थी या जो भी जो भी आपके रास्ते में मतलब ब्लॉकेजेस थे या जो भी ऐसी सिचुएशंस थी जो आपके कंट्रोल के बाहर थी, उनके कंट्रोल में आने की, अपने ग्राउंड स्टैंड करने की, उनके कंट्रोल में आने की एनर्जी है। कहीं ना कहीं एनर्जी इस तरह की है जहाँ पे आपने वो सारी चीज़ें जो आपको ब्लॉक कर रही थी, वो रोक रोक रही थी, उनको अपने रास्ते से हटा दिया है और अब आप एक विनर की तरह स्टैंड कर रहे हो। क्योंकि अगर आप ये कार्ड देखोगे तो यहाँ पे सेवन ऑफ वैंड्स, नीचे वुल्फ्स हैं और उन वुल्फ्स को उसने अपने ग्राउंड से या अपने खेतों से हटा दिया है और he is feeling like a king, लेकिन अब आ, मैं आराम से बैठ सकता हूँ और मैं आराम से अपना अपनी लाइफ या अपनी सिचुएशन या अपने अपनी खेती जो है उसको एंजॉय कर सकता हूँ, अपने जो गेन्स हैं उनको एंजॉय कर सकता हूँ, क्योंकि वुल्फ्स को भगा दिया है। और अगर आप ये देखें तो यहाँ पे भी एट ऑफ वैंड्स का कार्ड है और जो वैंड्स लगी हैं उनके ब्लॉकेजेस से ये बाहर निकल के आ रहा है और ओवरऑल थ्राइव कर रहा है। तो और एंड कार्ड में एम्परर की एनर्जी है, क्वीन ऑफ कप्स है आपकी एनर्जी में, तो एस ऑफ कप्स है। ओवरऑल एनर्जी जो है आपके कार्ड्स की वो बहुत ज़्यादा अच्छी पॉजिटिव एनर्जी जो है वो मुझे दिखाई दे रही है। एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है इस महीने, बिना सोचे समझे डिसीजंस नहीं लेने हैं, जल्दबाजी में भागना नहीं है। तो थोड़े से पेशेंस जो हैं, क्योंकि सेवन ऑफ कप का सेवन ऑफ वैंड्स भी है, तो थोड़े से पेशेंस और किंग ऑफ कप्स अगर आप देखें तो वो बहुत आराम से बैठा है और फिर डिसीजन ले रहा है। तो डेफिनेटली एनर्जी हाई रहने वाली है, लेकिन फिर भी बहुत जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेने हैं, मतलब अपनी फाइट्स जो हैं वो चूज़ करनी है। हर एक फाइट को लड़ना आपके लिए ज़रूरी नहीं है, तो ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है। सबसे पहले बात करते हैं आपके हेल्थ की। हेल्थ के पर्सपेक्टिव से हेड मतलब हेडेक्स या हार्मोनल इम्बैलेंसेस जो हैं वो मुझे आपके कार्ड्स में दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि हाई प्रिस्टेस है, क्वीन ऑफ कप्स है, किंग ऑफ कप्स है, ये सारे मिलके डेफिनेटली कहीं ना कहीं हार्मोन से रिलेटेड इशू जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो हार्मोनल इम्बैलेंस जो है उसकी पॉसिबिलिटी आपके कार्ड्स पे बनती है। uh, थोड़ा सा अपना पॉस्चर और सिटिंग जो है उसका ध्यान रखना है आपने, तो पॉस्चर से बैक रिलेटेड इशू हो सकते हैं, तो अपना पॉस्चर का ध्यान रखना है और सिटिंग का ध्यान रखना है। uh, उसके अलावा ऐसा कोई मेजर इशू मुझे आपके कार्ड्स पे नहीं दिखाई दे रहा है। एक और चीज़ जो मुझे आपके कार्ड्स पे लग रही है वो ये हो सकती है कि आप आराम से बैठे हैं और आपको अचानक से जैसे उठ के कहीं जाना है तो आप बिल्कुल सडन उठ जाएं और उसकी वजह से कोई नर्व प्रेस हो जाए या कोई कंप्रेशन हो जाए, तो वो आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है कि अचानक से आपने उठना नहीं है, अचानक से आपने चलना नहीं है, तो थोड़ा सा एक जो ये एनर्जी है ना पेज ऑफ सोर्ड्स की, जहाँ पे वो अचानक से मतलब एक्शन के लिए रेडी है, वो थोड़ी एनर्जी को आपको बैलेंस रखना है, क्योंकि जिस तरह के आपके कार्ड्स हैं ज़्यादातर ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आप सिटिंग हो या जहाँ पे आप रिलैक्स्ड हो या जहाँ पे आप सडन चेंज में नहीं जा रहे हो, थॉटफुल चेंज में जा रहे हो। तो वो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है अपनी हेल्थ को लेकर कि सडन एक्शंस जो हैं हो सके तो आपने वो अवॉइड करने हैं। तो ये एक चीज़ है जो आपके कार्ड्स पे बहुत स्ट्रांगली आ रही है। उसके अलावा आपके वेल्थ का बात करें या मनी की बात करें तो आपके कार्ड्स पे पेंटिकल का इस महीने एक भी कार्ड नहीं है, लेकिन आ, क्योंकि ओवरऑल एनर्जी इस तरह की है कि टेन ऑफ कप्स है, मैजिशियन है और मैजिशियन के कार्ड में सारे रिसोर्सेज होते हैं। मैजिशियन के कार्ड में पेंटिकल भी होता है, मैजिशियन के कार्ड में कप भी होता है, स्वॉर्ड भी होती है, वैंड भी होता है। तो रिसोर्सेज की availability should not be a problem. Resources की अवेलेबिलिटी रहेगी, रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी बिल्कुल भी इशू नहीं रहेगी आपको। हाँ, ये हो सकता है कि क्योंकि इस महीने आपको अपना ग्राउंड स्टैंड करना है, आपको फर्म होकर डिसीजन लेने हैं और कहीं ना कहीं हर ताले की चाबी जो है वो आपको मिलने वाली है, क्योंकि अगर आप ये हाई प्रिस्टेस देखें तो बहुत अलग है। इस हाई प्रिस्टेस में एक हाथ में उसके वैंड पे एक आउल बैठा है, आउल जो है वो विजडम की निशानी होती है, और एक हाथ में उसके चाबी है, वो चाबी दिखा रही है। तो दो मनी कार्ड एज सच नहीं है, लेकिन स्टिल आपकी मनी सिचुएशन को लेकर मुझे कोई ऐसा वरी या स्ट्रगल या स्ट्रेस की फीलिंग नहीं आ रही है। तो ये बोर होती है लेकिन फिर भी बैठती है। स्ट्रेस की फीलिंग नहीं आ रही है। ओवरऑल एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव है आपके कार्ड्स की, तो मनी को लेकर कोई टेंशन नहीं है, रिसोर्सेज डेफिनेटली अवेलेबल रहेंगे। क्योंकि अगर आप यहाँ पे भी देखें तो यहाँ पे बहुत सारे कॉइन्स जो हैं वो दिखाए गए हैं नीचे सेवन ऑफ वैंड्स के कार्ड में भी। तो बस आपने ये ध्यान रखना है, बहुत जल्दबाजी में इन्वेस्टमेंट्स नहीं करनी है, बहुत जल्दबाजी में डिसीजंस नहीं लेने हैं, थोड़ा सा थॉटफुल रहना है मनी एनर्जी के साथ और थोड़ा सा बैलेंस रखना है मनी एनर्जी के साथ, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा आपके कार्ड्स में। अदरवाइज ऐसा कोई मेजर इशू मुझे, अगर मैं बोलूँ मनी के साथ मुझे कोई इशू दिखाई दे रहा है तो नहीं, कोई मेजर इशू मुझे मनी एनर्जी के साथ नहीं दिखाई दे रहा है। ओवरऑल एनर्जी ठीक है आपके कार्ड्स की। अगर बात करें रिलेशनशिप की एनर्जी की, तो रिलेशनशिप की एनर्जी से मुझे कार्ड्स आपके पॉजिटिव, अगेन पॉजिटिव हैं कार्ड्स, क्योंकि एक किंग है एक क्वीन है, तो मुझे डेफिनेटली कहीं ना कहीं नए रिलेशनशिप की पॉसिबिलिटी आपके कार्ड्स में दिखाई दे रही है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, टेन ऑफ कप्स का कार्ड हैप्पी होम का कार्ड होता है, रिलेशनशिप बैलेंस का कार्ड होता है। और अगर आप देखें तो किंग और क्वीन है और इनके पास एक एक नया बेबी आया है। यहाँ पे एक छोटे से कैट जो है वो बैठी है और कैट यहाँ पे नेगेटिविटी की निशानी नहीं है, कैट यहाँ पे इंडिपेंडेंस की निशानी है। तो ओवरऑल जो है सारी चीज़ें, जो पेड़ है उसके बहुत, उस पर बहुत सारे फ्रूट्स रखे लगे हुए हैं। तो ओवरऑल एनर्जी जो है कार्ड्स की रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव और काफ़ी ज़्यादा अच्छी थ्राइविंग वाली एनर्जी है। इमोशंस हाई रहने वाले हैं, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस महीने कहीं ना कहीं आपके कार्ड्स इंडिकेट कर रहे हैं कि आपको अपने इमोशन से डील करना जो है वो आएगा और आप अपने इमोशंस के जितने भी ब्लॉकेजेस थे उनके अक्रॉस आप जाएंगे, उनसे आगे आप बढ़ेंगे by the end of the month. क्योंकि एम्परर का कार्ड है, आपकी एनर्जी इस तरह से होगी जहाँ पे आपके इमोशंस जो हैं वो कंप्लीटली अंडर योर कंट्रोल होंगे, आपके रिलेशनशिप्स जो हैं वो नर्चरिंग या बैलेंस्ड होंगे और आप अपनी बहुत अच्छी पॉजिटिव पैशनेट एनर्जी में होंगे। एक ईगल आई की तरह आप सारी चीज़ों को क्लैरिटी से, बिग पिक्चर को क्लैरिटी से देख पाएंगे। अब ये सारी सिचुएशन में सिर्फ आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जल्दबाजी में कम्युनिकेट नहीं करना है और जल्दबाजी में एक्शन नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ वुल्फ्स हैं तो मुझे वुल्फ की एनर्जी जो होती है यूजुअली अटैकिंग की एनर्जी होती है, या वुल्फ की एनर्जी जो होती है एक्चुअल में इस तरह की है कि अगर आप वो आपके घर में, खेतों में इस तरह आए तो नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो इसी तरह मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके कार्ड्स में ऐसा हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई ऐसी रिलेशनशिप्स थी या आपकी रिलेशनशिप लाइफ में कोई ऐसे लोग जो हैं उनके आप यू कम अक्रॉस देम जहाँ पे वो आपको नुकसान पहुँचाना चाहते थे या वो आपके साथ सही नहीं थे, पॉजिटिव नहीं थी उनकी एनर्जी। तो ये महीना जो है ये एक्चुअल में उस एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा चेंज करेगा, रादर आपकी एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा चेंज करेगा, जिसकी वजह से आप उन चीज़ों को बहुत अच्छे से डील कर पाएंगे। तो ओवरऑल रिलेशनशिप्स को लेकर काफ़ी अच्छे आपके कार्ड्स हैं। हाँ, एक और चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि किंग ऑफ कप्स और क्वीन ऑफ कप्स दोनों ही इमोशंस के कार्ड होते हैं। टेन ऑफ कप्स जो है वो भी इमोशन का कार्ड है और हाई प्रिस्टेस कहीं ना कहीं अपने आप को बैलेंस करने का कार्ड होता है। तो इस महीने आपने ये ध्यान रखना है कि ओवरफ्लो नहीं होना है इमोशंस में, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो एस ऑफ कप का कार्ड है इसमें भी इमोशंस जो है वो ओवरफ्लो हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, और अगर आप टिपिकल देखेंगे तो उसमें पानी गिर रहा है और कप ओवरफ्लो हो रहा है। तो जब आप इमोशंस ओवरफ्लो होंगे तो फिर आप वो पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में जाएंगे जिसमें आप इमीडिएटली रिएक्ट करेंगे, ऐसी चीज़ें बोलेंगे जो आपको नहीं बोलनी चाहिए, ऐसी चीज़ें करेंगे जो आपको नहीं करनी चाहिए, तो वहाँ से थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अदरवाइज ओवरऑल चाहे वो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स हो चाहे वो नई रिलेशनशिप हो, आपके कार्ड्स बोलते हैं अपने ग्राउंड पे स्टैंड कीजिए, अपने पैशन को फॉलो कीजिए और अपने आप पे विश्वास रखिए। डेफिनेटली रिलेशनशिप्स जो हैं वो थ्राइव करेंगी और बेटर होंगी और आप इमोशनली अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल, काफ़ी ज़्यादा चेंजेस, पॉजिटिव चेंजेस जो हैं वो अपनी लाइफ में देख पाएंगे। अगर बात करें बेबी बर्थ की, प्रेगनेंसी की, तो कार्ड्स पॉजिटिव हैं क्योंकि टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, तो ओवरऑल एनर्जी कार्ड्स की हाई प्रिस्टेस है, ओवरऑल एनर्जी कार्ड्स की पॉजिटिव है, चाहे वो अम, अपना बेबी होने के लिए हो या आप में से कुछ लोग जो हैं वो अडॉप्शन का डिसीजन भी ले सकते हैं, क्योंकि जिस तरह के ये कार्ड्स मुझे लग रहे हैं यहाँ पे मुझे अडॉप्शन के चांसेस बहुत हाई लग रहे हैं। तो अगर आपका बेबी नहीं हो रहा है या किस तरह का इशू चल रहा है तो आप अडॉप्शन का डिसीजन भी ले सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा वर्क करेगा। बात करें आपके करियर की, तो करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, क्योंकि शुरू में ही मैजिशियन है, eight of wands, seven of wands है, तो आपका डेफिनेटली एक मूवमेंट जो है मुझे आपके करियर में दिखाई दे रहा है। और मूवमेंट के साथ क्योंकि हाई प्रिस्टेस के हाथ में कीज हैं, लास्ट में एम्परर है, मुझे मूवमेंट के साथ ग्रोथ भी आपके करियर में दिखाई दे रहा है। अपॉर्चुनिटीज आएंगी, लेकिन इस महीने बहुत जल्दी रिएक्ट नहीं करना है, बहुत फास्ट ओवर रिएक्ट नहीं करना है। तो आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके एग्जिस्टिंग जॉब में कुछ वुल्फ्स हो सकते हैं, आपके एग्जिस्टिंग जॉब में कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो आपके खिलाफ कुछ चीज़ें करते रहे हों, पीछे से आपके खिलाफ कुछ सिचुएशंस क्रिएट करते रहे हों पहले से, और आपको इस महीने कहीं ना कहीं उनकी ना सिर्फ उनकी क्लैरिटी मिलेगी बल्कि आप कुछ ऐसा करेंगे जिसकी वजह से आप उनसे डील कर पाएंगे, वो आपके आपका नुकसान करने से हटेंगे और वहाँ से आप एक थोड़ी सी रिलैक्स्ड एनर्जी में आ पाएंगे। वहाँ से आप एक ऐसी एनर्जी में आएंगे जहाँ पे आप अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स्ड और बेटर फील करेंगे और ग्रोथ की तरफ जाएंगे। तो वो एक ग्रोथ की पॉसिबिलिटी मुझे आपके कार्ड्स में डेफिनेटली दिखाई दे रही है, फ्रूट बेयरिंग की पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है आपके कार्ड्स में। एक चीज़ का ध्यान रखना है, किसी भी वक्त पे आपकी जॉब में ऐसा ना हो कि किसी ने आपको कुछ बोला, जैसे मैंने बोला वुल्फ एनर्जी, अगर उसने अटैक किया तो आपको इमीडिएटली काउंटर अटैक नहीं करना है, आपको सोच समझ के अपनी स्ट्रैटेजी प्लान करके फिर अटैक करना है। तो इसीलिए आपको जब भी किसी चीज़ का रिस्पॉन्स देना है, चाहे आपको कोई ईमेल है, चाहे आप किसी से बात कर रहे हो, जहाँ पे भी आपको कोई ऐसी एनर्जी लगती है जहाँ पे वो सही चीज़ से तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, या आपके आपको पता है कि आपके अगेंस्ट कुछ चल रहा है, आपने स्ट्रेटजाइज करके अपना कदम आगे बढ़ाना है, बिना स्ट्रैटेजी के आपने आगे नहीं बढ़ना है। जो लोग बिजनेस में हैं उनके लिए भी एनर्जी इस तरह की है जहाँ पे रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे, तो रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी में इशू नहीं होगा, लेकिन इस महीने थोड़े से स्लो स्टेप्स लेने हैं। अगर हो सके तो आप स्लो मूव कीजिए, हो सके तो सोच समझ के डिसीजन लीजिए। अगेन अगर आप जो भी आपके अगेंस्ट लोग हैं, जो भी इस तरह के लोग हैं जिनकी एनर्जी अच्छी नहीं है, आपको ऑलरेडी एक्सपीरियंस है, अगर आप उन लोगों को अपने कंट्रोल में रखेंगे, अपना ग्राउंड स्टैंड करेंगे, अपने आप को बैलेंस करेंगे और पॉजिटिवली आगे जाएंगे, तो डेफिनेटली बिजनेस में भी आपको ग्रोथ मिलेगी, आपके एक्सपीरियंसेस बेटर होंगे। आपने बिगर पिक्चर देखनी है, ये ज़रूर ध्यान रखना है। और ईगल आई, मतलब हर चीज़ को बहुत ईगल कीन आई से आपने डिजर्व करना है, ऑब्जर्व करना है इस महीने। I am sorry. सो बात करते हैं स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इस महीने की एनर्जी इस तरह से है जहाँ पे उनको um, एक अचीवमेंट की एनर्जी है। तो uh, क्योंकि seven of swords, seven of wands है, एट ऑफ वैंड्स है, अचीवमेंट की एनर्जी है, तो कोई ना कोई ऐसी चीज़ जहाँ पे वो कुछ अचीव करना चाह रहे थे, वो अपना कोई कोर्स कंप्लीट करना चाह रहे थे, कोई रिजल्ट आना था, uh, किसी भी चीज़ पे वर्क कर रहे थे, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अचीवमेंट जो है वो स्टूडेंट्स के खाते में आएगी इस महीने। दूसरा, थोड़ी सी रिलैक्स्ड एनर्जी है तो डेफिनेटली फैमिली के साथ स्पेंड, टाइम स्पेंड कर सकते हैं, अपने खुद के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं और अपनी एनर्जीज को थोड़ा सा बैलेंस रखें, बस इतना ज़रूरी रहेगा। बात करें soul growth की, तो soul growth के लिए क्योंकि एस ऑफ कप का कार्ड सेंटर कार्ड है आपका, इस महीने अपने इमोशंस को बैलेंस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए और उसके साथ में अपने इमोशंस को एड्रेस करना। कहीं ना कहीं महीना ऐसा है जहाँ पे जो भी चीज़ें करने का आप एस्पायर करेंगे, जो भी चीज़ें आप आ, सोचेंगे करने का, वो आप अचीव कर पाएंगे, बट आपको बहुत ज़्यादा फास्ट एक्ट नहीं करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी नहीं भागना पड़ेगा, बस आपको खुद पे भरोसा रख के आगे बढ़ना पड़ेगा। तो वो एक एनर्जी है इस महीने, तो इसीलिए। और क्राउन जो एस ऑफ कप होता है वो क्राउन ओपनिंग आपका कार्ड भी होता है, तो अगर हो सके तो आप अपने आप को ग्राउंडेड रखिए और मेडिटेशन हर रोज़ कीजिए, क्योंकि क्राउन ओपनिंग अप भी पॉसिबल है आपके लिए।
अब बात करें नंबर ऑफ द मंथ की, तो number of the month number four रहने वाला है। चक्रा ऑफ द मंथ की बात करूं, क्योंकि मुझे क्राउन आया है, मैं बोलूँगी कि आपको ऑल chakra meditation करनी चाहिए। अगर ऑल chakra meditation आप नहीं कर सकते हैं तो आप एटलीस्ट क्राउन और ग्राउंडिंग जो है, <laughs> मेरी बेटी सामने बैठ के मुझे इमिटेट कर रही है, क्राउन क्राउन चक्रा और ग्राउंडिंग जो है ये दो चीज़ें आप ज़रूर कीजिए, दोनों ही आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी। अदरवाइज़ अगर हो सके तो ऑल chakra meditation कीजिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस महीने। सिर्फ पाँच या सात मिनट लगेंगे आपको वो करने में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और अगर आप वो करेंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा बैलेंसिंग देगा इस महीने। एंड अगेन आप अचीव अचीव कर सकते हो जो चीज़ें आप अचीव करना चाह रहे हो, आप आगे बढ़ सकते हो उन चीज़ों को लेकर। um, बात करें कलर ऑफ द मंथ की, तो एक्चुअली कोई भी कलर अच्छा रहेगा, लेकिन येलो मुझे सबसे ज़्यादा, येलो या गोल्डन कलर जो है वो सबसे ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है आपके कार्ड्स में। सॉरी, वीडियो का एंगल आपको थोड़ा सा अलग लगेगा, अपनी डॉटर को <laughs> थोड़ा सा हटाना पड़ा मुझे यहाँ से, तो उसके उसके कारण बीच में ब्रेक हो गई। तो बात करते हैं आपके आपके अफर्मेशन ऑफ द मंथ की, आपका mental exercise of the month की। जो कार्ड है वो बिगनिंग्स का कार्ड है और बिगनिंग का कार्ड होता है नई शुरुआत का। ये कार्ड बोलता है कि हमारी लाइफ जो है हमेशा साइकिल्स में चलती रहती है, बर्थ होता है, रीबर्थ होता है, हमेशा एक तरह से जब हम रात को सोते हैं और सुबह उठते हैं तब भी एक रीबर्थ होता है। और आपके कार्ड्स में सबसे पहली एनर्जी जो है वो मैजिशियन की एनर्जी है। मैजिशियन की एनर्जी नई शुरुआत की एनर्जी, नए रिसोर्सेज की एनर्जी, नई नई तरह से ज़िंदगी शुरू करने की एक तरह से रीबर्थ की एनर्जी होती है। और उस रीबर्थ के बाद एक विन विन सिचुएशन है और नई तरह के एक्सपीरियंस जो है वो अपने अपने एक तरह से अप, अपनी लाइफ में नई तरह के एक्सपीरियंस जो है उनको पाना जो है वो है। और साथ में जो मैंने जैसे मैंने बोला कि वुल्फ एनर्जी या नेगेटिव एनर्जी या किसी भी तरह की एक नेगेटिव लोगों पे आपका जीत जो है वो सामने दिखाई देगा या आपका ग्राउंड स्टैंड करना जो है वो सामने दिखाई देगा। और उसी तरह ये कार्ड्स बोलते हैं कि जब हमारी लाइफ में, इसका मतलब है कि आपकी लाइफ में एक नया फेज़ है, नए आइडियाज़, नई रिलेशनशिप्स, नई डेवलपमेंट्स, और इसका मतलब है कि आपके अंदर भी नई क्वालिटीज़ जैसे उम्मीद की या खुश रहने की या रोशनी को देखने की जो है वो आना बहुत ज़रूरी है और वही आपकी लाइफ में कंप्लीट चेंज को लेके आएगी। अपनी फेमिलियर चीज़ें जिनको हम जानते हैं, जो चीज़ें हमें नोन लगती हैं, उनको छोड़ने से मत घबराइए, नए की तरफ जाने से मत घबराइए। एंजल्स जो हैं वो आपको गाइड कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं नया को एक्सेप्ट करने के लिए, नई चीज़ों को एक्सेप्ट करने के लिए। जो बर्थ होता है थोड़ा सा वनरेबल टाइम होता है क्योंकि आप अचानक से नई नई तरह से शुरुआत कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा पता नहीं होता है, लेकिन आपके गाइड्स ने आपको प्रोटेक्ट किया हुआ है और आपकी जो नई बिगनिंग्स हैं वो सेफली और मेच्योरली हो रही हैं। आपकी अफर्मेशन है कि मैं नए चेंजेस को अपनी लाइफ में वेलकम भी करता हूँ, करती हूँ और नर्चर भी करता हूँ और करती हूँ। तो मैं एक तरह से ये नई लाइफ जो है इसको एम्ब्रेस करती हूँ। और क्योंकि एस ऑफ कप्स है, मैजिशियन है, ओवरऑल एनर्जी भी इस तरह की है और जब नई लाइफ शुरू होती है तो शुरू में कैसे हम थोड़ा सा काम होते हैं या हमें बेसिक्स की ज़रूरत होती है, हमें रेस्ट की ज़रूरत होती है, तो वो एक चीज़ जो है वो इसके साथ में जाएगी।
सरेंडर मैसेज की बात करें तो पहला कार्ड है सरेंडर टू ट्रस्ट। वो बोलता है खुद पे विश्वास रखें, अपने डिसीजंस पे विश्वास रखें, दूसरे लोग क्या बोलते हैं, उनके ओपिनियन क्या है, उसको लेकर घबराएं ना, उसको लेकर अपने अपने माइंडसेट को चेंज ना करें, एक्शन लें, कॉन्फिडेंट रहें कि आपने सही रास्ता अपने लिए चूज़ किया है और अगर आप कॉन्फिडेंट रहेंगे तो आपका रास्ता बिल्कुल बिल्कुल सही रहेगा। दूसरा कार्ड है सरेंडर टू योर इंट्यूशन। वो बोलता है कि अपनी इनर वॉइस जो है उसको सुनिए और अपनी गट फीलिंग या फ्लैशेस या आहा मोमेंट्स या कई बार अचानक हमें लगता है कि ये हमें पता है, तो उन चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखिए क्योंकि गाइड्स जो हैं वो आपको गाइड करने के लिए आ रहे हैं, एंजल्स जो हैं वो आपको गाइड करने के लिए आ रहे हैं, आपकी इंट्यूशन जो है वो आपको गाइड कर रही है। और जैसे मैंने बोला जो कप्स होते हैं वो इंट्यूशन के कार्ड्स होते हैं, वो क्राउन ओपनिंग अप के कार्ड्स होते हैं, तो इंट्यूशन आपकी इस महीने आपको गाइड करेगी और आपने ज़रूर अपने इंट्यूशन की गाइडेंस जो है वो लेनी है इस महीने। जो मरमेड एनर्जी का कार्ड है आपका,
पानी पे में हूँ।
हाँ, ओम मानी पे में हम। ड्रीमिंग का कार्ड है। ड्रीमिंग का मतलब ये है कि आपको अपने आप को, अपनी एनर्जी को जो है उसमें, उस ड्रीमिंग एनर्जी में लेके जाना है जहाँ पे आपको सपने देखने हैं। और जहाँ तक इस कार्ड का सवाल है, क्योंकि इसमें शंख भी है, तो कहीं ना कहीं वो अपने ड्रीम्स को रियलिटी में ला चुकी है, ऑलमोस्ट रेडी है और वो शंख ब्लो करने के लिए रेडी है कि हाँ अब भी मेरे ड्रीम्स जो हैं ये सच हो रहे हैं। और उसी तरह की एनर्जी है आपको इस महीने की। तो इस महीने ड्रीमिंग कीजिए, अपने आप सपने देखिए, अच्छे सपने देखिए, बड़े सपने देखिए, स्ट्रॉन्ग सपने देखिए और वो सपने आपके सच होंगे और पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। कुछ कार्ड है आपका वो है फोर्क इन द रोड. और फोर्क इन द रोड कई बार आपके रास्ते में फोक या एक तरह से डाइवर्जन्स या एक तरह से मुश्किलें जो हैं वो तब आती हैं जब आपको एक्चुअल में ज़्यादा डिसाइसिव होने की ज़रूरत होती है, जब आपको एक्चुअल में चीज़ों को ध्यान से देखने की ज़रूरत होती है, ध्यान से समझने की ज़रूरत होती है। और उस तरह की, जैसे मैंने बोला, उस तरह की एनर्जी है जिसमें आपको इस महीने एक्चुअली बहुत ध्यान से समझने और देखने की ज़रूरत है कि आप कहाँ जा रहे हो, आप क्या करना चाहते हो, आप जो भी कर रहे हो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। और इसीलिए मैंने बोला कि इस महीने बहुत जल्दबाजी में स्टेप नहीं लेने हैं, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स देखने हैं, अपना ग्राउंड स्टैंड करना है और फिर आगे बढ़ना है। तो आपके कार्ड्स आपका ये कार्ड बोलता है कि आप जो भी चॉइस बनाते हो उसका कोई ना कोई रिजल्ट होता है या कॉन्सिक्वेंस होता है, और आप एक ऐसी सिचुएशन में हो जहाँ पे आपको डिसीजन लेना है और वो जो डिसीजन है वो या तो आपके सपनों को आगे लेके जाएगा, बेटरमेंट की तरफ लेके जाएगा, या फिर आपको उनको छोड़ के नए सपनों की तरफ जाना होगा। और जैसे मैंने बोला कि न्यू बिगनिंग्स भी हैं आपकी लाइफ में, चॉइसेस भी हैं आपकी लाइफ में, सिर्फ आपको क्या करना है, आपको प्रेजेंट रहना है। आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है कि आप ध्यान अपने आप पे ध्यान रखें, आप प्रोज एंड कॉन्स जो है वो अच्छे से देखें, चीज़ों को अच्छे से इवैल्यूएट करें, ना आप ओवर इमोशनल होकर डिसीजन लें, ना आप ओवर वरी होकर डिसीजन लें। और जिस भी तरह की एनर्जी आपके आसपास है, आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है और आपको ये ज़रूर पता रखना है कि चाहे जितनी भी नेगेटिव एनर्जी आपके आसपास हो, जितने भी नेगेटिव सिचुएशंस आपके आसपास हो, आपके अंदर एबिलिटी है उन सबको कंट्रोल करने की और उन सबसे आगे बढ़ने की। और अल्टीमेटली क्योंकि एम्परर का कार्ड है, डेफिनेटली आप बहुत एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन में जाने वाले हो। तो डिसीजंस लें, घबराने की ज़रूरत नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है, बस डिसीजंस जो है सोच समझ के लेने हैं, आराम से लेने हैं, जल्दबाजी में नहीं लेने हैं।
Uh, मैं एक लाइव कार्ड आप लोगों के लिए निकालूंगी और बिफोर uh, मैं वो करूं, अगर हो सके तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और सबके साथ शेयर करें। और uh, दूसरा कि मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपकी हेल्प कर सकती हैं ज़िंदगी को समझने के लिए, soul को समझने के लिए, टैरो कार्ड्स को समझने के लिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो uh, मेरे मेरे चैनल पे हैं, जो वीडियोस हैं। आपको जब भी टाइम मिले प्लेलिस्ट में जाइए, उनको देखिए और जो भी आपको अच्छा लगे वहाँ फीडबैक ज़रूर दीजिए और सबके साथ शेयर ज़रूर कीजिए।
बिना बिना बोले क्यों करे हो?
मैं बोल रही हूँ बेटा, what is the message for Libra for the month of August 2021?
ऐसे तो नहीं बोलते।
Guides, angels, what is the message for Libra for the month of August 2021?
हाँ जी।
Okay, so uh, जो कार्ड्स आए हैं, मल्टीपल कार्ड्स आए हैं और मैं उन सबको रीड करूंगी। तो थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, एस ऑफ पेंटिकल का कार्ड आया है और अल्टीमेटली टेन ऑफ पेंटिकल का कार्ड आया है। तो कार्ड्स बहुत क्लियरली इंडिकेट कर रहे हैं कि कुछ ऐसी सिचुएशंस होती हैं हमारी लाइफ में, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जब हम स्टक फील करते हैं, जब हम अपनी एनर्जी में फील नहीं करते हैं, जब हम ओवर इमोशनल फील करते हैं, जिस तरह आपके कार्ड्स पे भी है। ये वुल्फ एनर्जी का कार्ड है और आपके अंदर इस महीने एबिलिटी है कि आप एक्चुअली उसके थ्रू, उसके अक्रॉस आप देख पाओगे। अगर आप देखें तो इसकी आइज से रोशनी निकलती है और वही सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड भी है कि आप स्टैंड कर पाओगे इन सब चीज़ों से ऊपर। उसके बाद में एस ऑफ मटेरियल का कार्ड है। मैंने बोला कि आपके कार्ड्स में एसेस नहीं आए थे, लेकिन मुझे कहीं पे भी मनी रिलेटेड मैटर में प्रॉब्लम नहीं दिखाई दी थी, तो वो एसेस अब आ गए हैं। डेफिनेटली नई बिगनिंग्स हैं आपकी लाइफ में, नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपकी लाइफ में और हैप्पी होम, क्योंकि टेन ऑफ मटेरियल है, ten of material happy home भी दिखाता है, स्टेबिलिटी भी दिखाता है और ये सारे लोग जो हैं वो एक पेड़ की तरफ, पेड़ के चारों तरफ है और पेड़ पे बहुत सारे फ्लावर्स हैं, तो डेफिनेटली ये ग्रोथ दिखाता है। ग्राउंडिंग डेफिनेटली आपने करनी है, जो मैंने बोला कि क्राउन ओपनिंग अप है, ग्राउंडिंग बहुत ज़रूरी होगी। बट ओवरऑल एनर्जी आपके कार्ड्स की ग्रोथ की, अच्छे एक्सपीरियंस की, बेटरमेंट की और न्यू बिगनिंग की है। आपको बस ध्यान रखना है, बहुत जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेने हैं, प्रोज एंड कॉन्स ज़रूर देखने हैं और अपना ग्राउंड स्टैंड करना है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपकी मदद करे। I am sorry, जब ये आसपास होती है तो फिर वीडियो में बहुत डिस्टर्बेंस होती है, uh, तो I am sorry for that. और I hope अगर वीडियो अच्छी लगे, मदद करे तो प्लीज़ सबके साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much, bye bye. Bye bye बोलो।
Bye bye.